हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम कंप्यूटर का एक important topic digital financial service के अनुप्रयोग पर आधारित जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसको हम डिस्कस करने जा रहे हैं। ये आपके एग्जाम्स के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आप कोई भी एग्जाम देने जा रहे हैं, कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन आता है तो इसका प्रैक्टिकल यानी अब जो अनुप्रयोग है वो पूछा जाता है, तो उसको आप ध्यान से देखिएगा ताकि हर चीज़ आपको अच्छे समझ में आ जाए। तो इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाता है तो उसको आप सही से कर पाएँ। तो चलिए फ्रेंड, डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, digital transaction platform, retail agent device आदि निम्नलिखित में से किसके अवयव हैं? तो ये डिजिटल फाइनेंशियल सर्विस के जो अवयव हैं, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, पूछा गया है डिजिटल माध्यम से बैंक या वित्तीय संस्था में भुगतान करने की जो डिवाइस होती है उसको क्या कहते हैं? तो उसको पेमेंट डिवाइस भी कहा जाता है, पीओएस यानी पॉइंट ऑफ सेल भी कहा जाता है, टर्मिनल होता है। तो यानी ए और बी दोनों सही है, तो दिए गए ऑप्शन में ऑप्शन सी लगाएंगे, ए और बी दोनों सही है। अगला है क्वेश्चन नंबर थ्री, बचत करना आवश्यक है। जैसा कि आप जानते हैं किसी अनहोनी से बचने के लिए अगर आप बचत करते हैं तो वो भी यूज़फुल होता है। और अचानक परिवार में किसी का तबीयत ख़राब हो जाए, कुछ पड़ जाए तो भी आपकी सेविंग है तो काम आएगी। कोई बड़ा खर्च अचानक आ जाए तो उसमें भी आपकी सेविंग रहती है तो आवश्यक होता है। तो बचत करना आवश्यक इन सभी कारणों से है। तो ऐसे क्वेश्चन का ऑप्शन डी सही हो जाता है ज़्यादातर, तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, नकद घर में रखना। आप जानते हैं अगर पैसा कैश घर में रखते हैं तो क्या-क्या हो सकती है, चोरी होने की संभावना रहती है, विकास के अवसर कम हो जाते हैं क्योंकि आप के पास पैसे रहेंगे तो उसको खर्च करते चले जाएंगे, फाइनेंशियल सुविधा नहीं मिल पाती है, जो अदर चीज़ें होती नहीं मिल पाती, उसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, बैंक का प्रमुख कार्य क्या है? तो आप जानते हैं जनता से धन स्वीकार करना, यानी अगर आपके पास पैसे तो बैंक में लेकर जमा करते हैं। जनता को ब्याज लगाकर धन वापस करना, यानी आप पैसा जमा करते हैं तो इंटरेस्ट के साथ वापस मिलता है। और अगर आप चाहते हैं ऋण लेना तो वो भी आपको प्रोवाइड करता है। तो यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा, तीनों सही है। अगला क्वेश्चन है एफडी जो होता है यानी फिक्स्ड डिपॉजिट अधिकतम कितने वर्षों के लिए होती है? तो ये दस साल का होता है कम अधिकतम, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन नंबर सेवन पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा प्रेषण एक सुरक्षित तरीका है? तो डिमांड ड्राफ्ट जो होता है, डिमांड ड्राफ्ट यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है बैंक उत्पाद के अंतर्गत कितने प्रकार के खाते होते हैं? तो आप जानते हैं बचत खाता भी होता है, चालू खाता भी होता है, आवर्ती खाता भी होता है। तो यानी इसमें सभी ऑप्शन सही है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, निजी लोन की अवधि कितनी होती है? तो कम से कम बारह महीने से लेकर के साठ महीने तक का ये होता है टाइम, तो यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा, जो पर्सनल लोन होता है। अगला है क्वेश्चन नंबर टेन, यदि ग्राहक किसी खाते में जमा राशि से अधिक राशि निकालता है, यानी जितना पैसा उसके अकाउंट में है उससे ज़्यादा पैसा निकालता है, तो उसको ओवरड्राफ्ट कहते हैं, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है डीडी का पूरा नाम, यानी डिमांड ड्राफ्ट होता है डीडी का फुल फॉर्म, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है question number twelve. Question number twelve कहता है के वाई सी। के वाई सी का फुल फॉर्म होता है नो योर कंज्यूमर कस्टमर, तो इसका होता है, इसमें पूछा गया है कि आ, किस लिए आवश्यक होता है, तो खाता खाता को खोलते समय होता है, ग्राहक का पता सत्यापित करने के लिए होता है, किसी प्रकार की आपराधिक गतिविधियों को रोकने के लिए किया जाता है, तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका question number thirteen. Question number thirteen कहता है निम्नलिखित में से कौन सा पहचान जो होता है कि सत्यापन से संबंधित दस्तावेज है, तो आप पहचान पत्र के रूप में जो यूज़ करते हैं, पासपोर्ट भी यूज़ कर सकते हैं, पैन कार्ड भी यूज़ कर सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस भी यूज़ कर सकते हैं, तो ये तीनों होते हैं, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा, ये सभी। अगला है भारतीय मुद्रा का नियामक या तथा जारीकर्ता कौन होता है, तो जित जो भारतीय मुद्रा जारी की जाती है एक रुपये के नेट नोट को छोड़ करके बाकी सभी मुद्रा जो होता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा जारी किया जाता है, तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा एक रुपये का नोट जो है नहीं होता और बाकी सभी जो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा जारी किया जाता है। अगला है एटीएम का फुल फॉर्म पूछा गया है, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया जा चुका है। तो एटीएम का फुल फॉर्म होता है ऑटोमेटेड टेलर मशीन, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह है एटीएम पासवर्ड कहाँ रखा जाता है, तो आप जानते हो उसका उसको याद रखा जाता है, कहीं लिखते रखते नहीं बल्कि याद रखते हैं, याद रखना होता है, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, पूछा गया निम्नलिखित में से कौन सा एटीएम का सही आ, के लिए सही है, तो आप जानते हैं मिनी स्टेटमेंट चेक करना ये भी है, मोबाइल रिचार्ज करना आप कर सकते हो, आयकर भुगतान चुकाना ये भी सही है, तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है एटीएम की सबसे पहली पीढ़ी का प्रयोग कब किया गया था, तो 1900 यानी 1967 में, 1967 में किया गया था ना, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कौन सी मशीन स्वाइप मशीन की तरह कार्य करती है, तो जो माइक्रो एटीएम होता है वो स्वाइप मशीन की तरह काम करता है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है इंटरनेट बैंकिंग द्वारा, अब देखो इंटरनेट बैंकिंग द्वारा क्या क्या आप काम कर सकते हैं, फंड हस्तांतरण कर सकते हैं, आ, जो बचत खाता बैलेंस को देख सकते हैं, यानी आपके अकाउंट में कितने पैसे इसको चेक कर सकते हैं, एफडी जमा कर सकते हैं, यानी सारे काम कर सकते हैं, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है एनईएफटी द्वारा फंड ट्रांसफ़र करने के लिए क्या क्या चीज़ होती है, आईएफएससी कोड होना चाहिए, ब्रांच का नाम पता होना चाहिए और बैंक अकाउंट नंबर होना चाहिए, यानी ये सभी होगा, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, अधिकतम राशि का चेक कितना होता तो आप जानते हैं, जितना भी चाहें चेक काट सकते हैं, जितने का आपके अकाउंट में पैसा होना चाहिए, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लंदन की रॉयल टकसाल की शाखा कहाँ घोषित की गई थी? तो मुंबई में की गई थी ये, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, P M J D Y यानी जनधन योजना आ, में कौन खाता खोल सकता है? तो आप जानते हैं परिवार के मुखिया खोल सकते हैं, कोई स्त्री खोल सकती है, दस वर्ष से आ, कम उम्र का व्यक्ति भी खोल सकता है, यानी इसका जो है आ, सभी ऑप्शन हो जाएगा, यानी ऑप्शन डी। यहाँ एक क्वेश्चन छूट गया twenty four number, twenty four को भी देख देख लेते हैं। P M J J B के अंतर्गत आंशिक अपंगता में कितनी धनराशि दी जाती है? तो एक लाख रुपए। ट्वेंटी फोर का हो जाए एक लाख और आपका ट्वेंटी फाइव का हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से जीवन बीमा के प्रकार हैं, तो यूलिप और एंडोमेंट प्लान दोनों हैं, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के अंतर्गत कब शुरू की गई थी, यानी प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना कब शुरू की गई थी? तो नौ मई दो हज़ार पंद्रह को की गई थी, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। योजनाओं से संबंधित एक दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर देखने को मिलते हैं, तो इसको भी आपको याद रखना है। अगला है question question number twenty eight, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना द्वारा लोन कितने प्रकार के होते हैं? तो शिशु लोन भी होता है, किशोर लोन भी होता है, तरुण लोन भी होता है, सभी होता है, तो यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। ज़्यादातर ऐसे क्वेश्चन जो आते हैं उसमें सभी ऑप्शन सही रहते हैं। अगला क्वेश्चन है twenty nine number, P M J J B Y योजना में प्रतिवर्ष जमा करने वाली राशि कितनी होती है? तो तीन सौ तीस रुपया होता है, तो इसका सही आंसर आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, बैंक किसी व्यापारी को कितने प्रतिशत कॉर्पोरेट लोन दे सकता है? तो पच्चीस परसेंट तक वो दे सकता है, आ, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। तो ये थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस टॉपिक से रिलेटेड। I hope आपको समझा गया होगा। वीडियो में बताई गई चीज़ें आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट्स को इस बारे में जानकारी मिल सके। और चैनल पर पहली बार विजिट करना है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर रखें करके रखें ताकि नए नए अपडेट्स जब भी हम आपके लिए लाएँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए GS Gyan tube चैनल जुड़ने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।